Hello students, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? हमेशा की तरह इस बार भी MATHS OLYMPIAD होने वाले हैं नवंबर मंथ में। आप लोगों को पता ही होगा, आपके पास ऑलरेडी बुक आ चुकी होगी। तो मैं आ गई हूँ फिर से आप लोगों की हेल्प करने के लिए। फिर से हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर वाइज। इसमें जो भी टॉपिक्स हैं उनको क्लियर करते हुए जो भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी और हम लोग प्रिपेयर करेंगे अपने MATHS OLYMPIAD के लिए। So first chapter is number sense, जिसमें हम कवर करेंगे numerals and number names of more than 4 digit numbers, place values and face value in the Indian system, estimation in nearest tens, hundreds and thousands, expanded form, word problems, Roman numbers up to 1000, formation of a number using given information and ascending and descending order. ठीक है, तो इन सभी टॉपिक्स के से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस इस चैप्टर में हमें दिए हुए हैं, एक एक करके मैं उनको आपको एक्सप्लेन करूंगी और सॉल्व करके बताऊंगी कि किस तरह से हम उनके आंसर्स फाइंड आउट कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। और first question is ten, sorry, hundred tens is equal to how many thousands? Hundred tens is equal to, यानी हंड्रेड टेंस इसमें से किसके बराबर है? Hundred tens means hundred into ten is equal to thousand. So the option is D, one thousand. Now direction for question 2 and 3 are given. Using these digits each only once, answer the following question. इन डिजिट्स को केवल एक बार यूज़ करना है और फिर इन क्वेश्चंस को देखना है हमें। Question number 2, smallest 5 digit number formed is. इन डिजिट्स को यूज़ करके स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर जो बनेगा वो क्या होगा? तो स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर बनाने के लिए रूल आप लोगों को याद होगा कि हम नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं, बट अगर हमें ज़ीरो भी दिया होगा तो ज़ीरो को हम फर्स्ट यानी जो स्टार्टिंग डिजिट है वहाँ पर नहीं रख सकते हैं। उसके अलावा जो डिजिट्स हैं उनमें से जो सबसे छोटा डिजिट है उसको हम सबसे पहले रखेंगे, देन ज़ीरो को रखेंगे, उसके बाद जो बाकी डिजिट्स हैं उनको हम असेंडिंग ऑर्डर में रखेंगे वापस। So 4, then 5, then 9। अब देखते हैं इनमें से कौन सा नंबर ऑप्शन में है। 2451। Oh, very first option is the correct answer. First option ही हमारा करेक्ट आंसर है। Now question number 3, largest 5 digit number having 0 at tens place formed is. अब इन डिजिट्स को यूज़ करके लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर बनाना है जिसमें 0 जो है वो टेंस की प्लेस पर हो। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर नंबर को लिखते हैं one sorry two three four five ये फाइव डिजिट नंबर्स की प्लेसेस हैं ओके ज़ीरो को लिखना है हमें टेंस की प्लेस पर इट मीन्स वंस टेंस तो यहाँ हम पहले ही ज़ीरो लिख लेते हैं। अब जो डिजिट्स हमारे पास बची हैं उनको हम डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे। सो नाइन फाइव फोर टेंस की प्लेस पे हमें ज़ीरो को लिखना ही है। बचा हमारे पास टू वो आएगा वंस की प्लेस पर। सो, देखते हैं कौन सा नंबर बना है कौन से ऑप्शन में है ये number. Ninety five thousand four hundred two. Okay again the option A is the correct answer. Now question number four the number shown on the abacus is ये जो अबैकस है यहाँ जो नंबर शो किया गया है वो इनमें से कौन सा है? तो हम देखते हैं पहले अबैकस पे कौन सा नंबर है। One two three four five one two then zero then two then one two three four five six seven and one two three four five. It means five lakh twenty thousand two hundred seventy five. So ये तो पहले ही बाहर है ना ऑप्शन से, क्योंकि ये सिक्स डिजिट नंबर है और ये फाइव डिजिट्स हैं, तो ये तो पहले ही बाहर हो गया। Now five lakh twenty thousand, five lakh twenty thousand ये भी बाहर है, ये only five lakh then twenty two, ये ये। अब देखते हैं इसमें से और इसमें से कौन सा नंबर हमारा है। Seventy five, five lakh twenty thousand, twenty thousand, two hundred, two hundred, seventy five. So option A is the correct answer. The greatest four digit number with all digits different and five at hundreds place is. अब एक ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाना है हमें जिसमें सारे डिजिट्स डिफरेंट होनी चाहिए और हंड्रेड की प्लेस पर फाइव होना चाहिए, ठीक है। तो फोर डिजिट नंबर यानी one two three four digit number, hundred की प्लेस पर फाइव होना चाहिए। ना अब हम जो ग्रेटेस्ट नंबर है हमारे पास नाइन, उसको लिखा हमने, देन नाइन से छोटा एट, एट से छोटा सेवन, ये हमारा बन गया ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर। देखते हैं कौन से ऑप्शन में है। Nine thousand five hundred ninety nine, eight hundred, this one. So option C is the answer. Expanded form for this number is यानी eighty four thousand nine hundred twenty six. So eight thousand four hundred nine hundred no, eight thousand nine hundred twenty six no.
Eighty thousand four thousand. Okay, eighty thousand four thousand, eighty four thousand nine hundred twenty six. So option B is the answer. Now question number seven, compare and fill in the given box. इन दोनों नंबर्स को हमें कंपेयर करना है और फिर इनमें से कौन सा सिंबल यहाँ आएगा उसको लिखना है। तो कंपेयर करने के लिए हमें इन्हें पहले कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। तो देखते हैं ये क्या है। D C C L X and V. D C C यानी इनको चेंज करते हैं, D C C L X V is equal to five hundred plus one hundred plus one hundred plus fifty plus ten and plus five, है ना। डी का मतलब five hundred, then hundred, hundred, fifty, ten and five. So five hundred plus one hundred plus one hundred is seven hundred plus fifty plus ten sixty and five is equal to seven hundred sixty five. Now second number is C D L X X I I. It means five hundred minus hundred. ये जो है इतना, इसको अगर हम लिखेंगे तो five hundred minus hundred, then fifty, then ten plus ten plus two. So five hundred minus hundred, four hundred plus fifty plus ten plus ten, seventy and plus two is equal to four hundred seventy two. So seven hundred sixty five is greater than four hundred seventy two. So this number is greater than this number. So option B is the answer. Now in number 27,895, which of the following digit has same place values and face value? ये जो नंबर हमें दिया हुआ है इसमें किस डिजिट की प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू सेम है? तो प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू किसकी सेम है? The digit five. So option C is the answer. Question number nine, which of the following option shows the given numbers arranged in descending order? जो ये नंबर्स दिए हुए हैं इनको अगर हम सॉरी इसको अगर हम डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो हम पहले इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं। Descending order means greatest to smallest ना। सो The greatest number is 750, 75, 705, 775. This one is the greatest. Then 775, then 750 यानी P, then 705 R and 75 Q. Now अब हम देखेंगे ये सीक्वेंस कौन से ऑप्शन में है। S P R Q, no, yes, S P R Q. So option B is the answer. Now question number 10. 56,450 is same as 56,450, 56,000, 56,000. ये तो पहले ही आउट है, है ना, 56,000 है तो ये तो पहले ही आउट हो गया। अब ये हमारे पास थ्री नंबर्स हैं, 56,000 सब में है। Okay, now 450, 440, 450, 504, 450 is here. So option B is the answer. Now question number 11. If in the number the digits at thousand place and tens place are interchanged, then the original number is dash the new number. क्या मतलब हुआ क्वेश्चन का कि अगर इस नंबर में हम थाउजेंड की प्लेस पर जो डिजिट है उसको और टेंस की प्लेस पर जो डिजिट है उसको आपस में इंटरचेंज कर देते हैं। इंटरचेंज मतलब थाउजेंड वाले डिजिट को टेंस की प्लेस पर और टेंस वाले डिजिट को थाउजेंड की प्लेस पर लिख देते हैं, तो द ओरिजिनल नंबर जो एक्चुअल नंबर है वो न्यू नंबर से ग्रेटर देन होगा, स्मॉलर देन होगा या इक्वल टू होगा। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहले हम डिजिट्स को चेंज करके देखते हैं कि हमारे पास नंबर क्या बनेगा। नंबर हमें दिया है 2 5 4 6 8, है ना, ये नंबर हमें दिया हुआ है। इसमें अब हमें कहा है थाउजेंड की प्लेस की डिजिट को हमें करना है टेंस की प्लेस से इंटरचेंज। सो अगर हम इंटरचेंज करते हैं तो 2 6 4 5 8, ये हमारे पास न्यू नंबर आया। अब जो ओरिजिनल नंबर है वो इस नंबर से बड़ा है या छोटा है, तो अगर हम देखें तो यहाँ 25 है, यहाँ 26 है, तो ये छोटा है, तो इसमें स्मॉलर देन का सिंबल आएगा। आप देखते हैं स्मॉलर देन का सिंबल कौन से ऑप्शन में है या क्या लिखा है, smaller than. So option B is the answer. Okay, now question number 12.
The number on the hat shows the best estimate of which of the following. Hat पर नंबर लिखा है 300, तो 300 इनमें से सबसे क्लोज किस नंबर के है? 195, 205, 20 और 305। बेस्ट एस्टिमेट मतलब इसके सबसे क्लोज कौन सा नंबर है? This one, 305. So option D is the answer. Now which of the following statement is correct? यहाँ पर ये कुछ नंबर्स दिए हुए हैं। पी बकेट पर 2709, क्यू बकेट पर 2799, आर बकेट पर 2750 एंड एस पर 2790। Now the options are P is the largest among all the numbers. P is the largest? No, it is wrong. S is the smallest? No. P is the smallest among all the numbers? P, yes. P is the smallest. So option C is the correct option. Okay. Now question number 14. Which of the following is meaningless? इनमें से कौन सा रोमन नंबर जो है वो मीनिंगलेस है? देखते हैं values. 10 plus 5 is equal to 15. 10 plus 9 is equal to 19. Then ये ही मीनिंगलेस है. 20 plus 4 is equal to 24. So it's C. Option C is the meaningless. Okay. So question number 15. 12,546 is 12,500 when rounded off to the nearest. 12,546 equal हो जाता है 12,500 के जब हम इसको नियरेस्ट राउंड ऑफ करते हैं टेंस के, हंड्रेड्स के, थाउजेंड के या 10,000 के। नियरेस्ट किस को हमें राउंड ऑफ करने पर इसकी जगह ये नंबर मिलेगा। अगर हम देखें तो यहाँ पर जो 100 की प्लेस पे है वो डिजिट सेम है, इट मीन्स इसको राउंड ऑफ किया गया है नियरेस्ट हंड्रेड्स तक। So option B is the answer. Now which of the following is greatest? इनमें से कौन सा नंबर सबसे बड़ा है? इसके लिए हमें इनकी वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी होंगी। सो इसकी हम वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। D X L V I I, C D L I I, C M X C and C M L X V I. ठीक है, ये चार नंबर हमें दिए हुए हैं, इनकी वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे। 500, plus L minus X. So 50 minus 10 and plus 5 plus 2, है ना? So 500 plus 40 plus 7 is equal to 547. Now CD, it means 500 minus 100, L means 50 and 2 is equal to 400 plus 50 plus 2, 452. Now इसकी वैल्यू निकालेंगे CM. CM means 1000 minus 100, then X minus C minus X. It means 100 minus 10. So 1000 minus 100 is equal to 900 and 100 minus 10 is equal to 90. So 990. Now last is CM, again 1000 minus 100, L means 50, then X 10, then 6 is equal to 900 plus 50 plus 10, 60 plus 6 is equal to 966. So which one is greater? 990. So option C is the answer. Sorry, इसमें आएगा, ठीक, C is the answer. Now question number 17, round off this number to the nearest thousand, यानी थाउजेंड की प्लेस पे जो नंबर है उसको हमें राउंड ऑफ करना है। उसके लिए हमारे पास रूल है कि अगर उसका जो नेक्स्ट डिजिट है वो 5 या 5 से ऊपर होगी तो ये राउंड अप होगा, 5 से नीचे होगी तो राउंड डाउन होगा, है ना। तो यहाँ पर ये 5 से ऊपर है इसलिए राउंड अप होगा, इसका मतलब ये हो जाएगा 35,000। 35,000, it means option B is the answer.
Question number 18, which should not be placed in the box to have the numbers in order from the greatest to the least. ये जो एक ऑर्डर बना हुआ है इसको सही रखने के लिए कौन से नंबर को हमें यहाँ पर पुट नहीं करना है। तो ऐसा नंबर जो कि इससे बड़ा हो उसको हम यहाँ पर पुट नहीं कर सकते हैं, है ना। सो, ये छोटा है, ये भी छोटा है, ये भी छोटा है, ये बड़ा है, इसको हम यहाँ पुट नहीं कर सकते हैं। So option D is the answer. Question number 19, which of the following is same as 80,403? 8,043, no. 843, no. 80,040 plus 3, no. 80,400 plus 3, yes. So option D is the answer. Question number 20, the smallest 5-digit number formed by using all the given digits each only once is. इन सभी डिजिट्स को यूज़ करके बनने वाला 5 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा? अभी स्मॉलेस्ट नंबर बनाने के लिए रूल क्या है? नम-, जो भी डिजिट्स हमें दी हुई हैं उनको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, बट अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो फर्स्ट स्टार्टिंग डिजिट नहीं होगी। तो इसके अलावा जो डिजिट्स हैं उनमें जो सबसे स्मॉलेस्ट है उसको पहले लिखेंगे। तो ज़ीरो को अगर हम हटा दें तो इनमें स्मॉलेस्ट क्या है? 2। अब हम ज़ीरो को पुट करेंगे, देन जो 3 डिजिट्स बची हैं उनको असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे। सो 3 4 6। आप देखते हैं ये नंबर हमारा कौन से ऑप्शन में है, 20, this one. So option D is the answer. Okay, so question 20 तक हमने आज सॉल्व किए हैं। इसके आगे हम सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, अपना ध्यान रखिए। Bye bye.